Hello friends, welcome to study for India. एक बार फिर उपस्थित हूं मैं आपके लिए कुछ बेहद ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर। तो चलिए जुड़े रहिए हमारे साथ और प्रैक्टिस करिए और अपने स्कोर को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपने कितना स्कोर किया। और एक और महत्वपूर्ण बात, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए। चलिए शुरू करते हैं हम आज का ये वीडियो, जिसका पहला प्रश्न है, 2016 का द हिंदू पुरस्कार जीतने वाली किताब Jinnah often came to our house के लेखक कौन है? प्रश्न को फिर से पढ़ते हैं। 2016 का द हिंदू पुरस्कार जीतने वाली किताब Jinnah often came to our house के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए किरण दोषी। इस बुक के जो राइटर हैं वो उनका नाम है किरण दोषी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाबलीपुरम स्थित एकाश्मीय शैल मंदिरों का प्रसिद्ध नाम क्या है? ऑप्शन ए है रथ, ऑप्शन बी प्रसाद, ऑप्शन सी मठिका, ऑप्शन डी है गंधकुटी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए रथ। अगला प्रश्न है, बुरादे से ढकी हुई बर्फ जल्दी से क्यों नहीं पिघलती? बुरादा लकड़ी लकड़ी का जो बुरादा होता है उससे ढकी हुई बर्फ जल्दी इसलिए नहीं पिघलती क्योंकि वो उष्मा का कुचालक होता है। इसका ऑप्शन पढ़ते हैं, बुरादा हवा को बर्फ तक नहीं ले जाने देता, ऑप्शन बी बुरादा पानी को सोख लेता है, ऑप्शन सी बुरादा उष्मा का कुचालक है, ऑप्शन डी बुरादा उष्मा का सुचालक है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी बुरादा उष्मा का कुचालक है। उष्मा का कुचालक है, हीट को एब्जॉर्ब नहीं करेगा, दैट्स वाई जो बर्फ होगी वो पिघलेगी नहीं। फोर्थ क्वेश्चन है, जल चौगान पोलो की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सात खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लावड़ी लोक नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? लावड़ी जो है ये महाराष्ट्र से संबंधित है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए महाराष्ट्र। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आजाद बचपन की ओर नामक पुस्तक किस द्वार किसके किस लेखक के द्वारा लिखी गई है? आज़ाद बचपन की ओर जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये जो बुक है ये कैलाश सत्यार्थी के द्वारा लिखी गई बुक है और ये INDIA का इंटरनेशनल सेंटर में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश जो थे माननीय न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा जी, उनके द्वारा इसका विमोचन किया गया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कैलाश सत्यार्थी, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, 2015 क्रिकेट विश्व कप पुरुष का विजेता कौन था? 2015 वर्ल्ड कप का विजेता था ऑस्ट्रेलिया, जिसने न्यूजीलैंड को हरा करके ये मैच जीता था। 29 मार्च 2015 को ये मैच हुआ था ऑस्ट्रेलिया के मेलबोर्न में और वहीं पे न्यूजीलैंड को ऑस्ट्रेलिया ने हरा करके ये मैच जीत लिया था। तो इस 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 वर्ल्ड कप का विजेता ऑस्ट्रेलिया था। अगला प्रश्न है, रुक्मणी देवी अरुंदेल नृत्य के किस रूप में एक प्रतिष्ठित नर्तक और कोरियोग्राफर थीं? फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे प्रश्न अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएँ और हमारे वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स में जितने भी आपके फ्रेंड्स बैठने वाले हैं उन सबकी हेल्प हो सके और सब अच्छे से एग्जाम को दे सकें। चलिए फिर से फिर से पढ़ते हैं इस प्रश्न को। रुक्मणी देवी अरुंदेल नृत्य के किस रूप में एक प्रतिष्ठित नर्तक और कोरियोग्राफर थी? ऑप्शन ए है opera, option B Lavani, option C Bharatanatyam, option D है डांडिया। रुक्मणी देवी अरुंडेल प्रसिद्ध भारतनाट्यम नृत्यांगना थी और इन्होंने भारतनाट्यम में भक्ति भारा और भारा तथा नृत्य की एक अपनी ही परंपरा आरंभ की थी, तो इसलिए इनको जाना जाता है। भारतनाट्यम की थी ये रुक्मणी देवी। आगे बढ़ते हैं, निम्न का मिलान कीजिए। मिलान करते हैं, ट्रॉफी दिया है और उससे संबंधित खेल। ईरान ट्रॉफी का संबंध होता है क्रिकेट से, संतोष ट्रॉफी जो होता है ये फुटबॉल से संबंधित होता है, अजलान शाह जो ट्रॉफी है ये हॉकी से संबंधित है। इस तरह इसका राइट आंसर होगा ए, बी और सी। तो इस इस तरह से ऑप्शन को देखें तो इसका ऑप्शन सही है ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, Akhada the the authorised biography of Mahavir Singh Phogat के लेखक कौन हैं? फिर से पढ़ते हैं प्रश्न को, Akhada the authorised biography of Mahavir Singh Phogat के लेखक कौन हैं? इसके जो लेखक हैं उनका नाम है सौरभ दुग्गल। सौरभ दुग्गल इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई? एनसीईआरटी की स्थापना 1961 में हुई थी, जबकि एससीईआरटी की स्थापना 1981 में हुई थी। एस एससीईआरटी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की स्थापना हुई थी 1987 से 88 में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। इस तरह आज का ये वीडियो हुआ। और फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इससे भी बेहतर वीडियोस हम आपको प्रोवाइड कर सकें। तब तक आप अपनी पढ़ाई को जारी रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.